हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, आज 8 जनवरी 2022 से 8 जनवरी 2022 के समय जो भी महत्वपूर्ण खबर बन सकते हैं वो लेकर के मैं आपकी समझ आ चुका हूँ। बात करूँगा UP triple S C, UPPSC, TT परीक्षा के साथ साथ उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड के संबंध में भी इस वीडियो में। आप अंत तक इस वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पर नए चैनल को जो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लें ताकि उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई प्रत्येक को महत्वपूर्ण खबर एक उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थी के लिए, उत्तर प्रदेश के युवाओं के लिए जरूरी और उपयोगी हो, सबसे पहले आप मोबाइल हेडसेट पर Rahul WiFi चैनल के माध्यम से पहुंचाया जा सके। तो पहले फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को लेकर ही। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में बीस हजार भर्तियाँ अब प्रक्रियाधीन है। जी हाँ, बीस हजार भर्तियाँ नई भर्तियों को लेकर के 2022 में नई भर्तियों को लेकर के प्रक्रिया जो है यूपी ट्रिपल एस सी में शुरू कर दी गई है। रही बात लेखपाल भर्ती को लेकर के, तो कल लेखपाल भर्ती के लेकर के ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और बहुत से भर्तियों को दिक्कतें भी आ रही हैं फॉर्म भरने में। तो आप लोग ज़रूर, अगर ऐसा कुछ है तो मैं आपको बता दें, आ, मैं एक आप सभी लोगों को वीडियो प्रोवाइड करा दूं और उसके माध्यम से आप आसानी से अपना फॉर्म भर सकें। बहुत से भर्तियों को रजिस्ट्रेशन नहीं मिल रहा है, फोटो अपलोडिंग को लेकर के समस्या है, तो तमाम प्रकार की जो समस्याएं हैं, अगर आपको ऐसा कुछ लगता है कि हमारे वीडियो के माध्यम से आप चीज़ों को समझ पाएंगे तो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। मैं तो एक नेक्स्ट वीडियो में बना सकता हूँ आपको वीडियो भर्ती जो है लेखपाल भर्ती की ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया को लेकर के क्या क्या प्रोसेस है हो नहीं ऑनलाइन। आगे हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश में या तो सरकार अंधी हो चुकी है या तो उत्तर प्रदेश के अधीनस्थ सेवा चयन आयोग बिल्कुल अंधी हो चुकी है, सरकार को झूठी इन्फॉर्मेशन दे रही हो। जी हाँ, प्रदेश के मुखिया मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री ने कुछ ऐसे जवाब दिए हैं या फिर वो प्रिंट मीडिया से गलती से छप गए हैं। इसको लेकर के प्रदेश के युवाओं के बीच एक भारी रोष है कि क्या प्रदेश का मुखिया ही झूठा है या फिर उसको कोई गलत सूचना पहुंचा रहा है। जी हाँ, कुछ आपको सबूत के साथ मैं दिखाऊंगा, बताऊंगा। चलिए रीड करते हैं पूरी यहाँ पर ये खबर। आप सभी लोग देख सकते हैं प्रदेश में जिस प्रकार से एक बार बिना लेखपाल भर्ती को लेकर के पार्टी कार्यालय यानी बीजेपी के पार्टी से लेखपाल भर्ती को लेकर के एक विज्ञापन जारी किया गया। अब इसी प्रकार से फिर एक बार आप देख सकते हैं सीएम ने क्या बयान दिया है। सीएम ने दिया सरकारी नौकरियों का हिसाब।
मुख्यमंत्री ने क्या कहा कि बेसिक माध्यमिक उच्च शिक्षा विभाग में पौने दो लाख भर्ती और डेढ़ लाख पुलिस भर्ती हुई है। अलग अलग विभागों में मिलाकर पौने पाँच साल में साढ़े चार लाख युवाओं को सरकारी नौकरी दी गई है। अब तक प्रदेश में माध्यमिक, बेसिक और उच्च शिक्षा में एक लाख पचहत्तर हज़ार शिक्षकों की तैनाती हो चुकी है। राजकीय महाविद्यालयों में छः हज़ार आठ सौ निन्यानवे, सहायता प्राप्त विद्यालयों में तीस हज़ार आठ सौ अस्सी शिक्षकों की तैनाती कर चुकी है और एक लाख छब्बीस हज़ार बेसिक विद्यालयों में शिक्षक नहीं थे, उनकी नियुक्ति की जा चुकी है। दो सौ सत्तानवे तहसीलदारों को एसडीएम और तीन सौ तैंतीस नायब तहसीलदारों को तहसीलदार बनाया गया। सात सौ उनसठ कर्मचारियों को राजस्व निरीक्षक के पद पर प्रमोशन दिया गया। साथ ही पाँच सौ छप्पन कनिष्ठ सहायकों की भर्ती किया गया। आठ हज़ार से अधिक लेखपालों की चयन प्रक्रिया को आगे बढ़ाया है और 512 मृतक आश्रितों की नौकरी दी गई है। तो यानी ये पाँच सौ छप्पन जो बात की जा रही है कनिष्ठ सहायक भर्ती को लेकर के, ये भर्ती 536 पदों पर है, डेटा भी सही नहीं दिया गया है और ये भर्ती प्रक्रिया अभी भी प्रक्रिया में ही है। ये अंतिम परिणाम इसका रुका हुआ है अभी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में। और किस प्रकार से माननीय मुख्यमंत्री, जो कि एक प्रदेश के आप समझ सकते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जो एक पद होता है मुख्यमंत्री का कितना गरिमाशील होता है और इसको लेकर के किस प्रकार से गलत गलत बयान जो है या गलत सूचना दी गई इनको, ये आप तलक देख सकते हैं। तो इससे निश्चित तौर पर युवाओं के मन में एक बहुत बड़ा आक्रोश है सरकार के प्रति, आयोग के प्रति। चलिए आगे बात करते हैं हम सभी लोग यहाँ से। ये तो बातें हो गई हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को लेकर के। अब उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की आईटीआई अनुदेशक भर्ती को लेकर के अभ्यर्थियों में एक भारी निराशा है। आईटीआई अनुदेशक में जिस प्रकार से योग्यता मांगी गई है उसको लेकर के अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। अगर इस प्रकार से चीज़ें हुई तो निश्चित तौर पर अगर पेट परीक्षा में जो भी उपस्थित छात्र हैं उनको जो है मौका केवल दिया गया तो उत्तर प्रदेश जो आईटीआई अनुदेशक भर्ती जारी हुई है 2504 पदों के लिए, इसमें जो है अभ्यर्थी आयोग को मिलने वाले ही नहीं हैं। जी हाँ, अभ्यर्थी आयोग को मिलने वाले नहीं हैं। आगे हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में। क्या कुछ खबरें हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में, चलिए रीड कर लेते हैं प्रिंट मीडिया के माध्यम से हम सभी लोग यहाँ से। आगे बात करेंगे हम लोग एपीआई की भर्ती को लेकर के। जी हाँ, पिछले छः साल से नहीं आई है अपर निजी अपर निजी सचिव की भर्ती। उत्तर प्रदेश लोक सेवा की ओर से 2016 के बाद से सहायक अभियोजन अधिकारी भर्ती शुरू नहीं करने से प्रतियोगी छात्र परेशान हैं। उन्होंने विधि संबंधित परीक्षाओं पीसीएसजे और एपीओ न कराने पर दुख जताया है और आयोग को जल्द से आवेदन लेने की मांग की है। विभिन्न मांगों को लेकर के भ्रष्टाचार मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष कौशल सिंह की अध्यक्षता में इलाहाबाद विश्वविद्यालय छात्र संघ भवन पर 9 जनवरी को बैठक बुलाई गई है।
संयोजक अजीत राय व ओपी सिंह का कहना है कि आयोग को प्रारंभिक परीक्षाओं की संशोधित उत्तर कुंजी भी जारी करनी चाहिए, क्योंकि प्रश्नों में विवाद ज़्यादा होने के कारण योग्य प्रतियोगी छात्रों को पता ही नहीं चलता कि वे क्यों बाहर हो गए। लोअर सबॉर्डिनेट सेवा परीक्षा को अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से कराने की बजाय पूर्व की बात लोक सेवा आयोग से भी कराए जाने की बात कही गई है है ना। जैसा कि आप लोग जानते हैं, लोअर पीसीएस की भर्ती अभी भी यूपी ट्रिपल एससी में फंसी पड़ी हुई है और इसकी मुख्य परीक्षा को लेकर के रिवाइज आंसर की अभी तक जारी नहीं हुआ है और इसका रिजल्ट जारी करने की अभी दूर की बात है। देख सकते हैं, भारतीय लोक सेवा आयोग से कराई जाए और पीसीएस की पीईएस सेवा, जीआईसी प्रिंसिपल डाट प्रवक्ता बीएसए के सभी पदों की योग्यता समतुल रखी जाए, क्योंकि सभी समान प्रशासनिक पद हैं और एक दूसरे के पदों पर हस्तांतरण भी किया जाता है। कोरोना प्रभावित अभ्यर्थी जिनकी आयु सीमा वर्ष 2020 या इक्कीस में समाप्त हो गई है, उन्हें न्यूनतम दो अतिरिक्त अवसर उपलब्ध भी कराया जाए। ईडब्ल्यूएस श्रेणी में संबंधित अभ्यर्थियों को आरक्षित वर्ग की तरह न्यूनतम पाँच वर्ष आयु सीमा में छूट का भी प्रावधान होना चाहिए। पीसीएस मुख्य परीक्षा में लगातार हिंदी भाषा का रिजल्ट न आना दुखद है, इसलिए हिंदी व अंग्रेजी भाषा में लिखित उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन संबंधित भाषा विशेषज्ञ से ही कराया जाए वह मुख्य परीक्षा में विकल्प मांगा जाए। ये तो बातें कुछ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में हो गई है, जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एपीओ भर्ती को लेकर के बात कही जा रही है। लोअर पीसीएस की परीक्षा अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से हटा करके पुनः एक बार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से कराए जाने की मांग अभ्यर्थियों द्वारा की जा रही है। और ईडब्ल्यूएस श्रेणी में जो छूट की सीमा है, अच्छी सीमा है, इनको भी पाँच वर्ष की जो है छूट देने की बात कही जा रही है संगठन के द्वारा। आगे बात करेंगे शिक्षक भर्ती को लेकर के। प्रदेश में सत्तानवे हजार पदों पर भर्ती को लेकर के भाजपा दफ्तर का घेराव। जी हाँ, देख सकते हैं परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापक के सत्तानवे हजार पदों पर मांग को लेकर के डीएलएड यानी बीटीसी प्रशिक्षकों ने शुक्रवार को भाजपा कार्यालय सिविल लाइंस का घेराव किया। ये प्रयागराज की बात है। साथ में सांसद का भी घेराव किया। सांसद केसरी देवी को दिया ज्ञापन और सांसद ने सीएम को लिखा पत्र। इसके साथ साथ आप देखते हैं एडेड जूनियर भर्ती को रात में भी धरने पर डटे रहे हैं छात्र। यानी प्रदेश में अभ्यर्थियों की तरफ से चाहे अधीनस्थ सेवा हो, लोक सेवा आयोग की भर्ती परीक्षा, शिक्षक भर्ती परीक्षा या फिर किसी और भर्ती परीक्षा को लेकर के प्रदेश में युवाओं ने लगातार धरना प्रदर्शन, जिस प्रकार से प्रदेश में अभी बारिश और ठंड का मौसम चल रहा है, इस प्रकार उत्तर प्रदेश के युवा धरना देने पर मजबूर हैं और निश्चित तौर पर वो अपने स्वास्थ्य का बिना ख्याल रखते हुए लगातार अपनी भर्तियों को पूरा करने को लेकर के, विज्ञापन जारी करने को लेकर के, रिजल्ट जारी करने को लेकर के ये अपनी जोर आजमाइश कर रहे हैं सरकार के खिलाफ। लगातार उनके द्वारा अपने क्षेत्र के लोकसभा सांसद से, राज्यसभा सांसद से, विधायक से, मंत्री से, प्रत्येक जगह ये अपनी गुहार लगा रहे हैं, लेकिन किसी प्रकार की कोई सुनवाई नहीं हो रही है। हो वही रहा है जो सरकार चाह रही है। आगे बात करेंगे हम सभी लोग यहाँ से उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा को लेकर के। तेईस जनवरी को आपको परीक्षा है और प्रदेश में जिस प्रकार से कोरोना महामारी एक बार पुनः अपने पांव पसार रही है, इससे कहीं न कहीं परीक्षाओं पर जो संकट का दौर है वो शुरू हो चुका है। लेकिन एक तरफ परीक्षा नियामक पूरी तरीके से अपनी परीक्षा तेईस जनवरी कराने को लेकर के तैयारी में जुटा हुआ है। आप देख सकते हैं सूबे में 2532 केंद्रों पर होगी प्राथमिक स्तर की परीक्षा। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी यूपी टेट परीक्षा सूबे में तेईस जनवरी को प्रस्तावित है। इसके लिए सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय की ओर से केंद्र निर्धारण की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है और प्राथमिक स्तर की परीक्षा 2532 केंद्रों पर होगी। इस बार प्राथमिक स्तर की परीक्षा 22 केंद्र कम हो गए हैं, जबकि इससे पहले 28 नवंबर की परीक्षा के लिए दो हज़ार पाँच सौ चौवन केंद्र बनाए गए थे। उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा में भी चौदह केंद्र कम हो गए हैं। पिछली बार एक हज़ार सात सौ सैंतालीस केंद्र बनाए गए थे, लेकिन इस बार एक हज़ार सात सौ तैंतीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। गौरतलब है कि यूपीटीटी 2021 की परीक्षा 28 नवंबर को प्रस्तावित थी, लेकिन परीक्षा कुछ ही समय शुरू हुए हुआ था और ये परीक्षा कैंसिल कर दी गई है, निरस्त कर दी गई थी। इसके बाद परीक्षा की नई तिथि तेईस जनवरी निर्धारित की गई है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी पूरी तरीके से परीक्षा कराने में जुटे हुए हैं। तो अब देखना यही है कि परीक्षा तेईस जनवरी को होगी या फिर पोस्टपोन होगी, लेकिन परीक्षा नियामक जो है पूरी तरीके से तैयारी में लगा हुआ है। और ये महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपकी परीक्षा हो जाए, क्योंकि काफ़ी लोग इस भर्ती से जुड़े हुए हैं, लाखों अभ्यर्थी जुड़े हुए हैं, परीक्षाएँ हो जाए, बाकी जो भी चीज़ें होती हैं आगे देख ली जाएंगी। आगे बात करेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड को लेकर के। प्रदेश में छब्बीस हज़ार दो सौ दस नागरिक पुलिस और फायरमैन के सहित एक सौ बहत्तर पदों के लिए निविदाएं आमंत्रित की गई हैं उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड के माध्यम से। यानी बहुत जल्द ही आपको ये नई भर्ती विज्ञापन जो है देखने को मिल सकती है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड की साइट पर, जैसा कि मैंने कल शाम इसको पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दी थी। आगे देखते हैं दरोगा भर्ती परीक्षा को लेकर के, जैसा कि आप लोग जानते हैं 2016 भर्ती जो माननीय उच्च न्यायालय में थी, वो देख सकते हैं यहाँ से खबरें। सीएम ने दी ही बधाई। आगे देख सकते हैं दरोगा भर्ती का रास्ता साफ, सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के आदेश पर लगाई रोक। दो हज़ार एक सौ सड़सठ अभ्यर्थियों को मिलेगी नौकरी, 2016 का है ये मामला। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार को बड़ी राहत देते हुए 2016 सब इंस्पेक्टर भर्ती के पास करीब ढाई हजार अभ्यर्थियों की भर्ती का रास्ता साफ कर दिया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के नतीजे रद्द करने वाले फैसले पर देश की शीर्ष अदालत ने रोक लगा दी है। हाईकोर्ट ने फिर से मेरिट लिस्ट बनाने का निर्देश दिया था। जस्टिस यू यू ललित और जस्टिस विनीत शरण की पीठ ने फैसला पलटते हुए ऑनलाइन परीक्षा के नॉर्मलाइजेशन के नियम को सही मानते हुए भर्ती प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए हैं। यूपी सरकार की ओर से वर्ष 2016 में राज्य पुलिस में 2400 सब इंस्पेक्टर, 210 प्लाटून कमांडेंट और सत्तानवे फायर अधिकारी भर्ती के लिए आवेदन मंगाए गए थे। अभ्यर्थियों को पहले ही बता दिया गया था कि लिखित परीक्षा में 50 फ़ीसदी अंक अनिवार्य हैं। इसके बावजूद चयन सूची में नाम न आने पर कई अभ्यर्थी इलाहाबाद हाई कोर्ट पहुँच गए थे। अब माननीय मुख्यमंत्री ने इसके संबंध में जो है युवाओं को बधाई दिया है, अभ्यर्थियों को बधाई दी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अभ्यर्थियों को बधाई देते हुए कहा कि गृह विभाग और पुलिस महानिदेशक को इन्हें जल्द से जल्द कार्यभार ग्रहण करने के निर्देश दिए हैं और एक सरकारी प्रवक्ता ने बताया कि फैसले से दो हज़ार एक सौ सड़सठ अभ्यर्थी लाभान्वित होंगे। इनमें से उप निरीक्षक के एक हज़ार सात सौ चार अभ्यर्थी, प्लाटून कमांडर पीएससी के 140, अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के अड़सठ अभ्यर्थी तथा महिला उप निरीक्षक के 255 अभ्यर्थी इसमें शामिल थे। अब इन लोगों की ज्वाइनिंग की प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू कर दी जाएगी। आगे बात करते हैं हम लोग टीजीटी पीजीटी नई भर्ती को लेकर के। अब खबरें ये भी है कि 15 जनवरी तक नई टीजीटी पीजीटी विज्ञापन जारी हो सकती है। क्या खबरें हैं यहाँ से देख सकते हैं हम सभी लोग, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है। भारी बारिश के चलते चयन बोर्ड पर युवा मंच के पूर्व घोषित आंदोलन के स्थगित होने के बाद युवा मंच प्रयागराज इकाई सचिव शीतला ओझा के नेतृत्व में पाँच सदस्यीय टीम ने उप सचिव नवल किशोर से कल वार्ता की। वार्ता में उन्होंने 15 जनवरी तक टीजीटी पीजीटी 2022 विज्ञापन जारी करने का आश्वासन दिया है और बताया है कि विज्ञापन के संबंध में चयन प्रक्रिया पहले से जारी है। ऐसे में आचार संहिता लागू होने से विज्ञापन जारी करने में किसी तरह का कोई भी समस्या नहीं होगा। अगर प्रदेश में आचार संहिता लग भी जाती है तो हम लोग विज्ञापन बाद भी जारी होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। हालाँकि युवा मंच ने मांग किया है कि किसी तरह रोक नहीं होने संबंधी दिशा निर्देश चुनाव आयोग से प्राप्त किया जाना चाहिए, जिससे युवाओं की विज्ञापन के फंसने की आशंका और चिंता दूर किया जा सके। बाईस हज़ार पदों पर भी विज्ञापन जारी करने की मांग। वार्ता के बाद पूर्व प्रतियोगियों ने चयन बोर्ड पर विज्ञापन जारी करने तथा शिक्षकों के बाईस हज़ार पदों को प्रस्तावित विज्ञापन में जोड़ने के लिए नारेबाजी कर आवाज़ बुलंद की गई। इस दौरान प्रयागराज इकाई युवा मंच शीतला ओझा, ध्रुव कुमार चौधरी, आलोक शुक्ल, ओम प्रकाश, ज्ञान प्रकाश सिंह, मृत्युंजय तिवारी आदि मौजूद रहे। युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने कहा कि एडेड माध्यमिक विद्यालयों में मुख्यमंत्री द्वारा 2 जुलाई को सत्ताईस हज़ार पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू करने की घोषणा की गई थी। इसके सापेक्ष चयन बोर्ड के अधिकारियों द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बेहद ही कम पदों पर अधियाचन प्राप्त हुआ है, जिन बाईस हज़ार तथा शिक्षकों का ब्यौरा सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया गया। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद नए विज्ञापन में इन बाईस हज़ार पदों में जोड़ने की भी आनाकानी की जा रही है। तो ये कुछ बातें हैं कि 15 जनवरी तक टीजीटी पीजीटी नई भर्ती विज्ञापन आपको देखने को मिल सकती है। उत्तर प्रदेश के युवाओं के लिए, विशेष तौर पर बीएड से जो छात्र हैं उनके लिए एक सुनहरा अवसर होगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण खबरें थी आज यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर के, UPPSC को लेकर के, नई शिक्षक भर्ती को लेकर के, टीजीपी टीजीटी भर्ती को लेकर के, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड को लेकर के। I hope खबरों की, I hope ये खबरों की सीरीज आपको अच्छी लग रही होगी। तो प्लीज़ आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।